अलो प्यारी बच्चो डियर बेरिंस अप लोग प्लीज स्क्रीन को टरन कर दीजिये क्योंकि ये बच्चो के लिए स्ट्रिक्टली नो स्क्रीट टाइम है। बच्चे सिर्फ स्टोरी को सुनेंगे क्योंकि इस विडियो में कोयि विजुल्स भी नहीं होने वाले हैं। तो चलो बच्चों, शुरू करते हैं आज की स्टोरी. आज की स्टोरी का नाम है, The Two Friends. Once, there lived a lion who was the king of the jungle. We all know that who is the king of the jungle? Yes, it's lion. Lion होता है, jungle का राजा. His favorite pastime was to sit by the sea. उसको बड़ा मज़ा आता था, वो जब भी free होता था, या जब भी खाली होता था, बोर हो रहा होता था, तो वो सी के आसपास जाकर बैठ जाता था. One day, he saw a beautiful dolphin playing in the water. एक दिन उसने क्या देखा, कि पानी में एक बहुत प्यारी सी dolphin केल रही थी. The excited lion called out, Oh, dolphin, will you be my friend? उसने बड़े प्यार से उसको बोला, कि, Oh, dolphin, क्या तुम मेरी दोस्ट बनोगी? The dolphin replied, Of course, it will be my pleasure. वो तो बहुत खुश होगी, उसने सोचा कि जंगल का राजा, वो मेरे से दोस्ती करेगा, यानि कि वो मुझे कभी खाएगा भी नहीं अगर मेरा दोस्त बन जाएगा तो, वो तो बहुत खुश हो गई, और उस दिन से वो दोनों बहुत अच्छे दोस्त बन गए. एक बार जब वो बैठा हुआ था समुद्र के किनारे, वहाँ पर एक बुल आया बहुत गुशे में. जब कोई भी बुल गुशे में होता है ना, तो वो किसी के भी हाथ में नहीं आता. बड़े गुशे में भागता हुआ वो आया और उसने अटैक कर दिया किसको? लाइन को. He called out, help me, help me dolphin. अब वो तो जोर-जोर से चलाने लगा, उसने सोचा कि यह मेरी दोस्ते शायदे मेरी मदद करेगी. But the poor dolphin could not help as she would have died if she came out of water. लेकिन क्या होता? डॉल्फिन अगर पानी से बाहर आजाती तो वो तो मर जाती न? इसलिए डॉल्फिन उसको बचा नहीं पाई. The lion was eventually defeated by the bull, but he was very angry with the dolphin. अब इस लड़ाई में क्या हुआ? कि लाइन जो था वो तो हार गया था. लेकिन वो dolphin के उपर बहुत गुस्से में था. वो यही जोशता रहा कि यह मेरी दोस्त है, फिर भी इसने मेरी कोई मदद नहीं करी. बहुत गुस्से में था. आप भी नराज हो जाते हो ना अपने friend से? जब भी आप लोग अपने दोस्तों के साथ खेलते हो तो आप कहते हो नहीं मुझे ही जिता हो, मैं ही जितना जाता हो. और अगर आप नहीं जीतते हो तो क्या करते हो? या तो रोने लग जाते हो या तो फिर अपने दोस्त से नाराज हो जाते हो? क्या आपको ऐसा करना चाहिए बिल्कुल नहीं तो देखो फिर लायन और डॉल्फिन के बीच में क्या हुआ तो पूर डॉल्फिन क्राए and explained everything to him बेचारी डॉल्फिन तो रोने लगी और उसने सारी चीजे लायन को समझा दी लायन understood that everyone was helpless in front of nature he forgave the dolphin लायन बहुत समझदार था और उसने डॉल्फिन की बात को समझा उसने ये समझ लिया कि अगर वो बहार आ जाती तो वो तो बची नहीं पाती क्योंकि वो तो मचली है वो पाने की बिना रह नहीं सकती उसने सोचा कि ठीक है कोई बात नहीं मैं तुम्हें माफ कर देता हूँ तो ये स्टोरी से हमें ये मॉडल मिलता है दाट डू नॉट है एक्सपेक्टेशन विच के नॉट बी मेट हमें ऐसे किसी से भी उमीद नहीं रखनी चाहिए जो कभी हो ही ना सके जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर आप अपने दोस्तों के साथ खेलते हो तो आप हमेशा यहीं चाहते हो कि सबसे पहली बैटिंग आपको मिल जाए या कोई भी गेम खेल रहे हो तो सबसे पहला चांस आपको मिल जाए या आपको हमेशा जीतना ही होता है या अगर आप कुछ गलत बात भी कर रहे हो तब भी आप सोचते हो कि आपके पेरेंट्स आपको अच्छा बोले आपने अच्छे हैं राइटिंग नहीं निकाली है फिर भी आप सोचोगे कि नहीं मुझे टीचर ने क्यों ऐसा बोल दिया या मुझे मेरे मॉम डाट ने ऐसा क्यों बोल दिया कि तुमने अच्छा नहीं लिखा है ना हमें हमेशा जो सच है जो सही है उसका साथ देना चाहिए और किसी भी बात में किसी भी गलत बात में यह एकस्पेक्ट नहीं करना चाहिए कि आपका साथ दिया जाएगा भाई अगर अच्छे अंडराइटिंग नहीं निकाली है तो आपको नहीं बोला जाएगा अच्छा ठीक है अगर आप किसी गेम में हार गए हो तो आप हारी गए हो अब आपको जूट में ऐसा तोड़े ना बोल देंगे कि हाँ जीत गए जीत के तो ये सारे तो चीटेंग हो जाएगी इसी लिए अगर कोई आपका बेस्ट फ्रेंड भी है या आपका कोई भाई बहन ममा डाड़ी कोई भी है उनसे आपको ऐसे एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी है कि आप जूट जूट उन लोगों से एक्सपेक्ट करो तो चलो आज की सोर आपको कैसी लगी है मुझे जरूर बताना कैसे बताओगे इस वीडियो को लाइक कर दे अब मैं आपसे मिलूंगी नेक्स वीडियो में एक नई स्टोरी के साथ बाबाई